एजी स्टेप टेक्निकल क्रासेस में आपका स्वागत है तो दोस्तों आज अब्जेक्टिव कोश्चन लेकर आएं आपके लिए जो कि आई टे एलेक्टिशन के लिए बहुत ही इंबोर्डेंट कोश्चन तो चलिए देर ना करते हुए हम कोश्चन पर आते हैं और आप साथ में कोश्चन का जवाव अपने कॉपियों गरह पर लिखते रहिए या कॉमेंट बॉक्स में भी लिख शकते हैं ठीक है इससे आपको पता चले गलाश्ट में कि आपने कितने सहीं किये और कितने गलत हम साथ में आपको एंसर भी बताते जाएंगे जिसको हम हाइलाइट कर देंगे तो चलिए देखते हैं पहला कॉस्चन वोल्टेजर रेगुलेशन में उप्योग होता है तो वोल्टेजर रेगुलेशन में क्या चीज उप्योग करते हैं ठीक है जेनर डायोड वेवांतर फ्योज रेले आपशन चार दिया हुआ है इसमें से आपको एक ऑफशन तो आप अपना option लिख रकते हैं ठीक है इसका right answer यह होगा जेना डायोड ठीक है next question ब्रीज दिश्टिकारी में कितने डायोड उप्योग किये जाते हैं ब्रीज दिश्टिकारी को हम rectifier बोलते हैं ब्रीज rectifier ठीक है इसमें कितने डायोड यूज होता है दोस्तों इससे पहले मैं आपको बता दू कि ब्रीज rectifier होता क्या है ठीक है rectifier एक ऐसा circuit होता है electronic circuit जिसको डायोड को यूज करके हम लोग बनाते हैं AC को DC में चेंज करने के लिए AC मतलब बोले तो alternating current परते अवर्टी धारा को DC direct current में चेंज करने के लिए हम लोग bridge rectifier यूज करते हैं ठीक है तो इसमें चार डायोड यूज होता है ठीक है इसके लाव कोई device नहीं जो energy को इस्टोर कर सकता है हाँ capacitor है लेकिन वह भी बहुत कम फर्म में energy को इस्टोर कर सकता है ठीक है तो cell में जो energy store होती है यह DC होता है DC को हम इस्टोर कर सकते हैं और electrochemical form में हम लोग इसको इस्टोर कर सकते हैं तो primary वैसा cell होता है जिसको हम दुबारा यूज नहीं कर सकते हैं एक बार यूज करने के बाद वो उसको reuse नहीं कर सकते हैं ठीक है लेकिन secondary cell को हम लोग reuse कर सकते हैं तो इसमें से इसमें से आपका lead acid cell chargeable होता है जिसको हम लोग चार्ज कर सकते हैं और mercury लेक्टलांची और डेनियल को हम लोग दुबारा यूज नहीं कर सकते हैं ठीक है next question चलते हैं question number five है आपका इनमें से अचालक पधार्थ है अचालक वोले तो कुचालक ठीक है अचालक को हम लोग कुचालक या insulator भी बोल सकते हैं ठीक है तो insulator होता क्या है आपको सबसे पहले यह जानना है अगर आपको पता है तो वीडियो को post किजिए और comment box में लेकिए क आपको चालक किसे करते हैं ठीक है कुचालक पधार्थ वो होता है जिसमें विदुधारा फ्लो नहीं कराई जा सकती है कुचालक पधार्थ वो होता है जिसमें से विदुधारा को हम फ्लो नहीं करा सकते है उसमें free electrons के संकेन नहीं होती है weight diagram जब हम देखेंगे तो उसकी ब चालक की बात कर लेते हैं, चालक किसे कहते हैं, चालक जिसमें विदुधरा आशानी से फ्लो हो सके, उसे चालक कहते हैं, और उसमें फ्री अलेक्ट्रोंस के संग के आधिक मातरा में होती है, फॉर एक्जामपल के लिए, सोना, चांदी, कॉपर, एलमुनियम, यह सब चालक के दारन हैं, ठीक है, सबसे अच्छा चालक या उत्तम चालक आपका चांदी होता है, जिसको हम लोग सिल्वर बोलते हैं, और इसकी चालक ना 98% होती है, नेक्स्ट कोश्चन, सोल्डिंग आइ हम लोग यूज करते हैं, सोल्डिंग आइरन जब दो तार को जोडने के ज़रूरत होती है, कच्छा जोड़ की ज़रूरत होती है, तो सोल्डिंग की ज़रूरत पढ़ती है, ठीक है, सोल्डिंग आइरन जो होता है, उसको पहले हम लोग हेट करते हैं, और हेट करने के question number 7 की बात कर लेते हैं impedance impedance का मात्रग क्या होता है दोस्तों impedance resistance यह होता है ठीक है जो कि AC circuit में होता है DC circuit में जैसे normal resistance होता है वैसे AC circuit में inductor, capacitor और resistor तीनों को जब हम add कर देते हैं Z, it is denoted by Z तो उसे हम impedance करते हैं और इसका मात्रग भी ohm ही होता है next question ब्याट्री का ये सी यहाँ पर दो तिन चीज़े लिखी हुई है multimeter, lactometer और wij 함께 इन तो नहीं के बारे मागर आपको पता है comment box में जरूर हमें answer नहीं परमाडों के नाभिक में क्या होते हैं जैसे आपको पुरास में प्रप्रोस नाभिक में बता खोरalt like दो वो वीडियो तो वीडियो जरूर देखिए, उससे आपको बहुत सारे नॉलिज मिलेगी, ठीक है? तो परमाडू के नाभिक में प्रोटोन और नेट्रोन होता है, ठीक है? और इसकी बाहरी का ख्षिर में अलेक्ट्रोन होता है, दूस्तो प्रोटोन नेट्रोन का खोज किसने किया था और electron के खोज किस ने किया था आपको पता है तो आप जरूर मुझे बता है ठीक है next question UPS UPS का पूरा नाम क्या है UPS का पूरा नाम unit corrupted power supply है ओके तो दोस्तो आज के लिए इतना है कमेंड बाक्स बता है आपको वीडियो कैसा लगा अगर अच्छा लगा तो वीडियो के लाइक किसे एंड थैंक्स फॉर बाच्चिक